है रो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल नैना बूटिक में मैं हूँ आपका दोस्त सहीत परवेश तो दोस्तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम शोल्डर कटिंग करना सीखेंगे शैड का ठीक है कितनी आसान तरीके से आपको बताऊंगा प क्योंकि बहतर सबसे बहतर जो रहता है वो डवल शोल्डर रहता है तो डवल शोल्डर किस तरीके से कटिंग करेंगे वह आज की वीडियो में सीखेंगे ठीक है दोस्तों का चैनल पहली बारा है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाईएगा वीडियो को एंड देखें जिससे आपकी समझ में सब कुछ आ जाए दोस्तों मान लो जैसे आपका शोल्डर है 20 इंच ठीक है एक इंच का देंगे हम मार्जन तो कितना हो गया यह हो गया 21 इंच आप इसी तरह यही प्रोसेस सारे शोल्डर में रहेगा चाहां छोटा हो या बड़ा हो ठीक है 20 इंच शोल्डर एक इंच मार्जन यानि कि शोल्डर की दोनों साइड़ों में आदा आदा इंच का जो मार्जन जाएगा वह एक इंच हमने यहां लगा दिया तो टोटल शोल्डर हमारा जो कटेगा वह 21 इंच कटेगा अब यहां पर 20 इंच है तो सिलाई में हम आदा आद कर लिए डबल करने के बाद में इस तरीके से कर लेंगे फोड ठीक है अब यहाँ पर लगा देंगे नाहून अब जैसे मालो आपका शोल्डर है यहाँ पर 20 इंच आदा आदा इंच का दिया मार्जन तो शोल्डर होगे हमारा 21 इंच ठीक है तो यहाँ से हम शोल्डर की लंबाई देंगे वो देंगे 21 इंच यानि कि 21 इंच का हाफ करेंगे दोस्तों तो कितना होता है 25 इंच तो हम यहाँ पर 25 इंच पर एक निशान लगा देंगे 25 इंच पर एक निशान लगाने के बात अब बात करें शोल्डर की चोड़ाई की तो दोस्तों आपको यहाँ पर शोल्डर की चोड़ाई जो लेना है वो लेना है 25 इंच ठीक है आदा दे इंच का हमारा मार्ज उपर नीचे जाएगा तो दोस्तों यहां पर हमारा शोल्डर रहाएगा साड़े चार इंच complete ठीक है तो बिल्कुल perfect चोड़ा ही रहती है वो उसके बाद में जैसे हमने एक पॉने दो इंच पे अब मालो आपका कॉलर है पंद्रा इंच ठीक है पंद्रा इंच का है तो हम यहां पर इसका जो फैलाव कटिंग करेंगे वो करेंगे धाई इंच इस से जादा बिल्कुल ना करें अगर आपका डर है कि आपका हाला ना बढ़ जा तो आप सबाद दो इंच तक कर सकते हैं फिलाल मैं धाई इंच करता हूं कोई भी यहां पर डर वाली बात नहीं रहती perfect रहता है अब यहां से हम एक इंच देंगे ठीक है यहां 10 इंच हो गया आददा इंच का मार्श यानि हमने 10.5 इंच पर लगा दिया एक किस इंच शोल्डर का तो 10.5 इंच पर यहां लगा देंगे इसको सीधा कर लेंगे ठीक है दोस्तों इतनी सिंपल तरीके बता रहा हूं कि आपको अगर यह समझ में नहीं आया तो आपको कोई उनेक के रहिए कंडिग समझ में आने वाली नहीं है शोल्डर की अब इस निशान से और इस नीचे वाले निशान पर पहुन है दो इंच लखानि इस पिरकार और यहां पर निशान लगा देंगे निशान लगाने के बाद यहां देंगे गोल आई ठीक है तो दोस्तों इतन आसा यहां पर आपको काम करना है और बस आपका शोल्डर बिलकुँ कम्प्लीट है कभी भी कोई शिकायत नहीं आने वाली है आप देखते होंगे कभी-कभी के प्रेस करते टेम आपका क्या नाम में कॉलर है पीछे को भागता होगा तो वह होती है शोल्डर की चोड़ाई की क वह करें कमी ठीक है इसलिए भागता है तो दोस्तों यहांसे हम करेंगे कटिंग दोस्तों कर लिया आप जो ये वाला हिस सब्सक्राइब एक ही चीज़ हॉज आपपी किसी ने न converge हो आज आ जाए ठीक है और इसको इस तरीके से करेंगे open और इन दोनों shoulder हो कर लेंगे अलग-अलग तो दोस्तों यहां पर यह अलग-अलग हो चुके हैं उम्मेद करता हूँ कि आप से shoulder cutting करना आ गया होगा अगर आप से shoulder cutting करना आ गया है तो please मुझे comments करके जरूर बताएं ठीक है comments करके मुझे जरूर बताएं जिससे मुझे पता लगे कि आप लोग इसको सीख गए हैं तो मुझे जरा थोड़ी खुशी मिलेगी और मैं और अच्छा काम करता हूँगा तो दोस्तों सबसे पहले यहां पर चैनल को सबस्क्राइब करें और वीडियो को like करके ही जाईएगा चलिए दोस्तों मिलता हूँ आपसे next वीडियो में thanks for watching